कांग्रेस और भाजपा एक दूसरे के जेरक्स है, फोटो कॉपी है।
फोटोकॉपी है,
अंधविश्वास की बड़ा फैक्ट्री भारतीय जनता पार्टी आरएसएस है और उसका नकल एक छोटा पार्टी कांग्रेस कर रही है।
हाँ हाँ।
Rahul Gandhi जी जनेऊ अंदर पहन लेते हैं।
आप कांग्रेस के साथ हैं ना सर?
मैं कांग्रेस के साथ मैं नहीं हूं, कांग्रेस की पॉलिटिक्स के साथ वामपंथ नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है।
कैसे नहीं है? है, है, है। एक तरफ डॉक्टर Laxman Yadav को दिल्ली यूनिवर्सिटी से बर्खास्त कर दिया जाता है, दूसरी तरफ Madhya Pradesh में Yadav मुख्यमंत्री बनाया जाता है। हमारे साथ CPIM के विधायक हैं Satyendra Yadav Majhi बिहार से। सर, Laxman Yadav को निष्कासित कर दिया गया। आप लोग जिस वर्ग की लड़ाई लड़ते हैं, आप उस बिरादरी से भी आते हैं, उस वर्ग के एक प्रोफेसर को निकाल दिया जाता है जो देश भर में घूम घूम के बहुजनों को जगाने का काम करते हैं, और एक गुमनाम व्यक्ति Yadav को मुख्यमंत्री बनाया जाता है Madhya Pradesh का।
भारत के जितने भी टॉप विश्वविद्यालय हैं, एकेडमिक संस्थान हैं, भारतीय जनता पार्टी आरएसएस समर्थक लोगों की जो है अपॉइंटमेंट लगातार हो रहा है। उस अपॉइंटमेंट के पीछे आरएसएस का एक वैचारिक जो है आयाम है कि इंस्टीट्यूशन के अंदर आरएसएस के विचारधारा को प्रतिस्थापित करने के लिए वो बड़े पैमाने पर इस तरह के काम करते हैं। जो लोग भी भारत के विश्वविद्यालयों में हैं प्रगतिशील विचारधाराओं के या बहुजन अम्बेडकरवादी, मार्क्सवादी या समाजवादी धारा के लोग हैं, जो ब्राह्मणवाद Manuwad के कटु आलोचक रहे हैं, उन व्यवस्थाओं को खुली चुनौती देते हैं, तो भारतीय जनता पार्टी के वैचारिक आधार से वो टकराते हैं और ये टकराव जो है भारतीय जनता पार्टी को आतंकित करता है। और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी अपने वैचारिक के जो है जमीन को तैयार करने के लिए Laxman Yadav जैसा कई ऐसे लेक्चरर्स हैं, विद्वान हैं, एकेडमिशियंस हैं, उनको संस्थाओं से बाहर किया जा रहा है। ये काफ़ी ही दुर्भाग्यपूर्ण है कि भारत के जो विश्वविद्यालय हैं उनकी वैचारिक विविधता को ख़त्म करने का भारतीय जनता पार्टी एक षड्यंत्र कर रही है। क्योंकि विचारधाराओं का प्रतिरूपण जो है विश्वविद्यालय कैंपस में होते हैं, तो विश्वविद्यालय कैंपस को वो एक तरह से कब्जा करने के मुहिम में लगे हुए हैं। उसी का परिणाम है कि Laxman Yadav जी को उन लोगों ने विश्वविद्यालय से बाहर करने का षड्यंत्र रचा है।
अब मुख्यमंत्री तो हाँ
ऐसे मैं बता दूं कि जो आपने Madhya Pradesh की घटना का जिक्र किया, या आप देखिएगा छत्तीसगढ़ या अभी राजस्थान का जो आया है, वो एक तरह से जब बिहार के अंदर जो जातिगत जो जनगणना हुई, वो जातिगत जनगणना में जो सच्चाई उभर के सामने आई कि इस देश की जो मूल निवासी हैं, वो मूल निवासी दलित, पिछड़ा, आदिवासी, उनकी तादाद काफ़ी है।
हाँ
और सोशलिस्ट वामपंथी बहुजन अम्बेडकराइस्ट जो लोग हैं वो लोग तो जातिगत जनगणना के पक्ष में रहे हैं और संसाधनों के बंटवारे के भी हिमायती रहे हैं। तो संसाधनों के बंटवारे के हिमायत में जो लोग खड़े हैं, भारतीय जनता पार्टी के लोग जो है उसे काफ़ी आतंकित हैं। इसीलिए एक तरह से जो कठपुतली बहुजनों के बीच से जो बहुजन पहचान के जो राजनीति है, वो बहुजन राजनीति को कमज़ोर करने के लिए उसी में से कुछ कठपुतली लोग को पैदा कर रहे हैं। तो ये मोहन Yadav हो या सोहन Yadav या कोई और हो, ये आरएसएस के कठपुतली हैं।
मुख्यमंत्री जो बनाए गए Madhya Pradesh,
बिल्कुल ये आरएसएस के कठपुतली हैं और इनका काम है ब्राह्मणवाद और पूंजीवाद को इस देश के अंदर मजबूत करना।
आपके जात के आदमी को मुख्यमंत्री बनाया गया,
मैं तो आपको बता दिया ना, जाति विचारधारा नहीं होती है।
तो आपको खुश होना चाहिए सर, प्रतिनिधित्व।
मुझे इस बात की खुशी नहीं है जाति से कोई जाति किसी जगह से आ जाए। असल चीज होती है उसकी वैचारिक पृष्ठभूमि क्या है।
आरएसएस वाले हैं वो।
उनकी वैचारिक पृष्ठभूमि मनुवादी, ब्राह्मणवादी और पूंजीवादी वैचारिक पृष्ठभूमि है और वो उस तरह के पॉलिटिकल सिस्टम को चाहते हैं। हम अंबेडकरवादी, मार्क्सवादी, लोहियावादी पॉलिटिकल सिस्टम के हम लोग समर्थक हैं। तो मार्क्सवादी, वामपंथी, अंबेडकरवादी या समाजवादी जो वैचारिक पृष्ठभूमि के लोग हैं, जो राजनीतिक व्यवस्था इस आधार पर निरूपण करना चाहते हैं, उस विचारधाराओं के काट में वो पहचान की राजनीति के लिए, Yadav पहचान की राजनीति के लिए वो प्रमोट कर रहे हैं। वास्तव रूप में जो सच्चाई है कि जातिगत जो जनगणना हुई है, इकोनॉमिक जो उनका स्टेटस है, वो जब स्टेटस को देखिएगा तो आपको महसूस होगा कि भारत के जो दलित पिछड़ा जो है, अकलियत जो है, उसकी मेजोरिटी गरीब है। ना उनके पास लैंड है, ना इंडस्ट्रीज है, ना एकेडमिक संस्थानों में उनका वर्चस्व है। एक तरह से अपने ही देश में वो हाशिए पर ढकेल दिए गए हैं। तो ये एक तो विस्फोटक स्थिति बनती है और इस विस्फोटक स्थिति से
तो पहले भी तो वहां ओबीसी ही थे शिवराज सिंह चौहान सर।
मैं तो बोला ना कि भारतीय जनता पार्टी के जो वैचारिक आधार है, वो वैचारिक आधार में ओबीसी, दलित, आदिवासी फिट ही नहीं बैठते हैं। तो जो भी आरएसएस कर रहा है उस वर्ग में प्रवेश करने के लिए कठपुतली के रूप में शिवराज सिंह चौहान को इस्तेमाल करे, या मायावती उमा भारती का इस्तेमाल किया, या कल्याण सिंह का इस्तेमाल किया, या मोहन सोहन Yadav का इस्तेमाल करे, या किसी और के करे, तो वो सिर्फ इस्तेमाल होंगे। उनके व्यक्तिगत कुछ आर्थिक और राजनीतिक लाभ।
अच्छा, तो कांग्रेस वाले की कौन सी विचारधारा है कि नीतीश कुमार या कुर्मी के डीएनए को कहते हैं कि हमसे खराब डीएनए है?
ये मैं एक बात बताए, कांग्रेस और बीजेपी एक दूसरे के जेरॉक्स है, एक दूसरे के जेरॉक्स है।
हाँ, कांग्रेस भाजपा
कांग्रेस और भाजपा एक दूसरे के जेरॉक्स है, फोटो कॉपी है।
फोटोकॉपी है,
क्योंकि नीतियों के आधार पर जब आप बात देखिएगा तो कोई डिफरेंस नहीं है। कल्पनाथ जी हनुमान जी की पूजा करते हैं और भारतीय जनता पार्टी जो है बागेश्वर जैसे लोगों को लेकर घूमती है।
हाँ हाँ,
तो जो ब्राह्मणवाद, अंधविश्वास, पोंगा पंथ के साथ कांग्रेस ये बीजेपी के लोग खड़े हैं, वही आचरण कांग्रेस के लोग जब करने लगते हैं तो जनता के बीच एक कंफ्यूजन जाता है, भ्रम जाता है।
ये तो फतेह बहादुर बोल रहे थे अभी।
मैं कोई बोले या ना, मैं ये आपको कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी पोंगा पंथ अंधविश्वास का जो फैक्ट्री है और उसका नकल कांग्रेस कर रही है, तो सही जाहिर सी बात है कि कांग्रेस जो है छोटी पार्टी हो जाती है इस मामले में, छोटा फैक्ट्री हो जाती है।
कांग्रेस अंदर में जनेऊ पहन और बीजेपी वाला बाहर में।
मैंने कहा ना कि अंधविश्वास की बड़ा फैक्ट्री भारतीय जनता पार्टी आरएसएस है और उसका नकल एक छोटा पार्टी कांग्रेस कर रही है, तो दोनों के बीच ही जब लड़ाई होगी तो जाहिर सी बात है कि बड़ी फैक्ट्री की जीत होगी। वही
तो आप छोटी फैक्ट्री के साथ हैं,
मैं आपको बोल दिया कि मैं कांग्रेस के साथ मैं नहीं हूं।
तो आप कांग्रेस के साथ हैं ना सर? कैसे नहीं है?
अब मैं आपको बता दूं, कांग्रेस की पॉलिटिक्स के साथ वामपंथ नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है।
है है है, चुनाव लड़ते हैं साथ में।
देखिए, एक बात आपको बताते हैं, चुनाव हम कांग्रेस के साथ कहीं मिलकर नहीं लड़ते हैं।
अभी इंडिया गठबंधन हुआ है
अब इंडिया गठबंधन होना अलग बात है, हमारा एजेंडा, हमारा
तो साथ में है सर।
देखिए
आपके यहाँ उसको उसका आदमी वोट दिलाएगा।
सीपीआईएम इंडिया गठबंधन के समर्थक है कि भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए एक मोर्चा हो, वो मोर्चा है, उसका समर्थन हम कर रहे हैं।
आप
लेकिन
जो ज्यादा बदमाश है उसको छोड़ के कम बदमाश के साथ आप।
देखिए, ये बात मैंने कहा ना कि कांग्रेस पार्टी नीतियों के आधार पर बीजेपी के जेरॉक्स कॉपी रह गई है, बिल्कुल।
बराबर है।
और इसलिए वो बात जरूर कर रहे हैं, वो बात भाजपा का विरोध कर रहे हैं, कुछ हद तक विरोध कर रहे हैं, लेकिन जब ही जेरॉक्स होने की कोशिश करते हैं जनता पीट देती है। इसलिए कांग्रेस को, भारतीय जनता पार्टी को जेरॉक्स बनकर इंडिया गठबंधन का नेतृत्व करना है तो मैं नहीं समझता हूं कि भाजपा को हरा सकती है। इसलिए ये नेतृत्व होगा।
के बने, के नेतृत्व करेंगे, के करेंगे?
देश की जो मौजूदा राजनीतिक हालात है वो भारतीय जनता पार्टी का विकल्प खोज रहा है और विकल्प इंडिया गठबंधन होगा, लेकिन कांग्रेस को जेरॉक्स बनने की जो उनका परंपरा रहा है उसको बंद करना पड़ेगा।
हाँ सर। ये तो बाबा बागेश्वर बीजेपी प्रचार करते हैं, उनको कमलनाथ अपने बुलाते हैं Madhya Pradesh में, तो ये क्या है?
बिल्कुल, मैंने तो कहा कि Rahul Gandhi
उनकी नहीं चलती है सर।
जी जनेऊ अंदर पहन लेते हैं, मस्जिद मंदिर सब जगह जाते हैं, तो कांग्रेस पहले तो धर्मनिरपेक्षता की बात करती है ना, तो सर्वधर्म समभाव की भी बात करती है। सर्वधर्म समभाव और धर्मनिरपेक्षता में दोनों में अंतर होता है। सर्वधर्म समभाव के नीति को कांग्रेस अपनाती है और मंच से धर्मनिरपेक्षता की बात करती है। तो धर्म व्यक्तिगत आस्था का प्रश्न है, लेकिन धर्मनिरपेक्षता स्टेट का नेचर होना चाहिए। तो जब स्टेट में आप रूल करने चलते हैं तो सेकुलरिज्म कैसे मजबूत होगा उस पर आपको गौर फरमाना पड़ेगा।
तो पूरी बातचीत देख के आपका क्या कहना बताइए कमेंट बॉक्स में। फेसबुक पे देख रहे हैं पेज को लाइक फॉलो नहीं किए कर लीजिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं सब्सक्राइबर नहीं घंटी बजा कीजिए। जय भीम, जय भारत।